कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e-pathshala classes को और करिए अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय 15 स्वास्थ्य। देखिए, जो स्वास्थ्य वाला टॉपिक है ना, ये काफी इंपॉर्टेंट है, चाहे वो सीजीपीएससी प्री हो, व्यापम हो या सीजीपीएससी मेंस आंसर राइटिंग क्यों ना हो, इससे एक ना एक क्वेश्चन पूछा ही जाएगा एग्जाम में। क्यों? क्योंकि अभी ये जो आपके स्वा-, स्वास्थ्य से रिलेटेड कुछ रिपोर्ट आए हैं, जैसे कि आपका राज्य स्वास्थ्य सूचकांक 2021 जो कि लास्ट ईयर पब्लिश हुआ था और इस साल की शुरुआत में आया है आपका national family health survey report. ये दोनों के दोनों जो रिपोर्ट है ये काफी इंपॉर्टेंट है। लास्ट ईयर जो सीजीपीएससी प्री का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी इससे क्वेश्चन पूछे गए और अब ये वर्ष 2022 में व्यापम के जो एग्जाम हुए हैं उसमें भी एक ना एक प्रश्न इस टॉपिक से देखने के लिए मिला है। देखिए, जो आपका national family health survey report जो आपका पब्लिश हुआ है, ये रिपोर्ट आगे आने वाले एक दो सालों तक होने वाले एग्जाम में उससे प्रश्न पूछा जाएगा, क्योंकि ये जो रिपोर्ट है ये रिपोर्ट 4-5 साल में एक बार आता है। क्योंकि लास्ट ईयर पब्लिश हुआ है तो ये रिपोर्ट अभी नया है और इसी के इर्द गिर्द क्वेश्चन बन रहे हैं, तो थोड़ा सा ध्यान समझते हुए चलिएगा। और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो रिपोर्ट की बात कर रहा हूं, आगे आपको बताऊंगा कौन से रिपोर्ट पे हम चर्चा कर रहे हैं, उस रिपोर्ट से क्वेश्चन पूछे भी जाएंगे। ठीक है, अभी जो पीएससी प्री एग्जाम भी होगा, चाहे वो आपका ऐसा ही भर्ती परीक्षा क्यों ना हो, अगर इस इकोनॉमिक सर्वे वाले टॉपिक से कोई एक क्वेश्चन पूछा जाना हुआ और हेल्थ सेक्टर से अगर कोई क्वेश्चन बन रहा है तो वो इस रिपोर्ट से के इर्द गिर्द ही बनेगा। ठीक है, ध्यान समझते हुए चलिएगा। अध्याय 15 स्वास्थ्य, सबसे बड़े नंबर पर है आपका राज्य स्वास्थ्य सूचकांक 2021। राज्य स्वास्थ्य सूचकांक 2021, ये जो आपका सूचकांक है ये नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, ये जो इंडेक्स है ये नीति आयोग के द्वारा 27 दिसंबर 2021 को, 27 दिसंबर 2021 को नीति आयोग के द्वारा यह इंडेक्स, यह सूचकांक जो है जारी किया गया। ये जो है इसका चौथा संस्करण था। ठीक है, ये जो आपका सूचकांक का यह चौथा संस्करण था जिसमें राज्यों की 2019 से 2019-20 की स्थिति में राज्यों के स्वास्थ्य की स्थिति को बताया गया। ठीक, इसका शीर्षक था आपका हेल्थी स्टेट प्रोग्रेसिव इंडिया, यानी कि स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत, इस सूचकांक का इंडेक्स था। ठीक है, इसमें इस सूचकांक में जो है टोटल 19 बड़े राज्य, 8 छोटे राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल किया गया। 19 बड़े राज्य जैसे कि एमपी, यूपी, ये बड़े राज्य हो गए। छोटे राज्य की बात करें तो जो सेवन सिस्टर स्टेट है, सिक्किम है, ये छोटे राज्य हो गए। केंद्र शासित प्रदेश यानी कि अंडमान निकोबार, दमन दीव, ये सभी के सभी आपके केंद्र शासित प्रदेश। ठीक, देखिए बोर्ड में ना बहुत सारे कंटेंट लिखे हुए हैं, हर एक कंटेंट को पढ़ के बताऊंगा नहीं, थ्योरी पोर्शन को पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। ये सभी के सभी कंटेंट जो हमारा आर्थिक सर्वेक्षण का बुक आया है उसी से उठाया गया है। इस लेक्चर के दौरान मैं जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है केवल उन्हीं को आपको अंडरलाइन करके हाईलाइट करके बताऊंगा और आपको उसी पे फोकस करना है। ठीक है, तो आपका राज्य स्वास्थ्य सूचकांक 2021, देखिए हिंदी में आपका राज्य स्वास्थ्य सूचकांक है, अंग्रेजी में क्या होगा ये, अंग्रेजी में स्टेट हेल्थ इंडेक्स। कई बार क्या होता है हिंदी में भी जो है अंग्रेजी वर्ड को यूज करता है। प्रश्न क्या पूछ देगा आपसे, इसमें पूछेगा आपका स्टेट, ऐसे लिख के दे देगा स्टेट हेल्थ इंडेक्स इंडेक्स 2021 ऐसा क्वेश्चन बना देगा, ठीक है। तो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से भी अंग्रेजी को भी हिंदी में लिख के दे देता है, तो थोड़ा सा घबराना नहीं, सोच समझ के इत्मीनान से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा पढ़ करके, ठीक। तो नीति आयोग के द्वारा यह रिपोर्ट जारी किया जाता है। अब देखिए इसमें जो ये जो आपका रिपोर्ट जारी किया गया है, हेल्थ इंडेक्स जो जारी किया गया है, इसमें राज्यों का रैंकिंग क्या है ये ध्यान दीजिएगा। देखिए यहां पर जो है आपके 19 बड़े राज्यों की रैंकिंग है। इन 19 बड़े राज्यों में हमारा छत्तीसगढ़ जो है ये 10वें स्थान पर है। 19 बड़े राज्यों की सूची में हमारा छत्तीसगढ़ कौन से स्थान पर है? 10वें स्थान पर है। टॉप थ्री स्टेट है, पहले नंबर पर है केरल, दूसरे नंबर पर है आपका तमिलनाडु और तीसरे नंबर पर है तेलंगाना। जो साउथ के जो स्टेट है केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना, ये टॉप थ्री है। हमारा छत्तीसगढ़ इन 19 बड़े राज्यों की सूची में कौन से स्थान पर है? 10वें स्थान पर है, जिसे स्कोर मिला 50.70, ठीक है। 50.70 के स्कोर के साथ हमारा छत्तीसगढ़ 10वें स्थान पर है। चाहे एजुकेशन की बात हो या फिर हेल्थ की बात हो, यानी कि शिक्षा और स्वास्थ्य, दोनों मामले में हमेशा केरल टॉप में रहता है, ठीक है। शिक्षा के मामले में और स्वास्थ्य के मामले में हमेशा केरल टॉप में रहता है, तो इसको इसको थोड़ा ध्यान रखना। तो बड़े राज्यों की सूची में छत्तीसगढ़ 10वें स्थान पर है। अगर हम बात करें छोटे राज्यों की सूची में, यानी कि सेवन सिस्टर स्टेट हो गया, मिजोरम, नागालैंड, इसकी बात हो रही है, तो सेवन सिस्टर स्टेट में टॉप में है आपका मिजोरम, ठीक है, टॉप में है आपका मिजोरम, जबकि सबसे नीचे है आपका नागालैंड। और अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो सात केंद्र शासित प्रदेशों में टॉप में है आपका दमन दीव, दादर नागर हवेली, और सबसे लास्ट में है आपका अंडमान निकोबार, ठीक है। इस सूची में लास्ट में कौन सा है? अंडमान निकोबार। तो इस रैंक को थोड़ा सा याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न बन सकता है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019-21, ये काफी इंपॉर्टेंट है। जिस रिपोर्ट की बात कर रहा था वो यही रिपोर्ट है। देखिए राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019-21 रिपोर्ट है, जिसको शॉर्ट में लिख के आपको मिलेगा NFHS 5, national family health survey five, five यानी कि पांचवी बार जो है ये आपके रिपोर्ट, ये सर्वेक्षण हुआ है, ठीक। अगर हम बात करें ये आपका सर्वे है क्या, भारतीय परिवारों के स्वास्थ्य की वस्तु स्थिति का आकलन करने का यह एक बहुचरणीय सर्वेक्षण है, यानी कि जो भारतीय परिवार है उनके स्वास्थ्य की स्थिति के आकलन करने का यह क्या है, एक बहुचरणीय सर्वेक्षण है। इस ये जो है, ये जो आपका सर्वेक्षण है ये केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा ये सर्वेक्षण करवाया जाता है, और सर्वे करने वाली जो नोडल एजेंसी है उसका नाम है आपका अंतर्राष्ट्रीय जनसंख्या विज्ञान संस्था मुंबई के द्वारा यह सर्वेक्षण किया गया। अगर बात करें कि इस सर्वेक्षण में किन किन मुख्य स्वास्थ्य के बिंदुओं पर फोकस किया गया, तो वह है प्रजनन क्षमता, प्रजनन स्वा, प्रजनन स्वास्थ्य, शिशु बाल मृत्यु दर, परिवार नियोजन, मातृ शिशु स्वास्थ्य, पोषण, एनीमिया इत्यादि पर जो है मुख्य रूप से फोकस किया गया। देखिए ये प्री में नहीं आएगा, ये मेंस आंसर राइटिंग में काम आएगा। प्री में क्या आएगा वो आगे मैं आपको बताता हूं, प्री या आपके व्यापम के एग्जाम में, ठीक है। ये इसका पांचवा संस्करण है जो आपका वर्तमान में जो पब्लिश हुआ है, इसलिए इसे शॉर्टकट में नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 करके बताया जा रहा है, क्योंकि ये पांचवा संस्करण है। या फिर आपको लिखा हुआ मिलेगा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 2019-21 ऐसा लिखा हुआ मिलेगा, ठीक। तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इसको शॉर्टकट फॉर्म को भी याद रखिएगा। या हिंदी में, या जो है आपके अंग्रेजी को हिंदी में लिख देगा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, ऐसे करके आपको हिंदी में भी लिख के दे देगा इंग्लिश के वर्ड को, ठीक। इससे पहले भी जो देखिए ये जो आपका सर्वे है ये इस कितने साल के अंतराल में होगा इसकी कोई निर्धारित तिथि नहीं है। जैसे कि अगर हम देखें तो एक बयानवे में हुआ था, बयानवे के छह साल के बाद अंठानवे में हुआ, उसके बाद अगर हम देखें तो लगभग सात आठ साल के बाद 2005 में हुआ, उसके बाद दस साल के बाद 2015-16 में हुआ था, फिर अभी आपका चार पांच साल बाद 2019-21 में हुआ। तो कोई इसकी निर्धारित अवधि नहीं है, लेकिन हाँ ये पांचवी बार जो है इस सर्वे का रिपोर्ट आया है, ठीक। तो इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब देखिए, अब जो मैं आपको बोल रहा था जो प्री और व्यापम के हिसाब से जो रिपोर्ट से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसको ध्यान दीजिएगा। यहां पर जो भी आपके आंकड़े हैं ये हमारे छत्तीसगढ़ के हैं, ठीक है। ये जो आपके national family health survey report में छत्तीसगढ़ की स्थिति क्या है, देखिए Chhattisgarh national family health survey five, ठीक है। यहां पर जो है सूचकांक किस किस पैमाने पे आकलन किया गया, उसकी इकाई क्या है, यानी कि जो आपका इंडेक्स है उसकी इकाई क्या है, शहरों में क्या स्थिति है, गांव में क्या स्थिति है। अब ये जो है ये रिपोर्ट जो है ये वर्तमान का है, ठीक है, वर्तमान, और ये जो है ये पिछला रिपोर्ट है, ठीक है, पिछला रिपोर्ट, यानी कि कंपेयर करने के लिए है। किस प्रकार से प्रश्न बनेगा ध्यान समझिएगा। सबसे पहले नंबर पर है सकल लिंगानुपात। देखिए सकल लिंगानुपात क्या होता है, यानी कि सेक्स रेशियो, प्रति हजार पुरुषों की तुलना में महिलाओं की जो संख्या है यह कहलाता है आपका सकल लिंगानुपात, यानी कि सेक्स रेशियो, ठीक। इससे जो है हमारे प्रदेश में महिलाओं की स्थिति क्या है वो पता चलता है। अब देखिए इसे ना जनगणना 2011 के आंकड़ों से कंपेयर मत कीजिएगा, ये लेटेस्ट डाटा है। ये डाटा कब का है? ये डाटा है आपका 2019-21 का डाटा है, ठीक। तो ये मत बोलिएगा कि सर सकल लिंगानुपात तो जनगणना 2000 जनगणना 2011 जो है ये काफी पुराना हो चुका है। वैसे जनगणना 2021 के डाटा अभी तक पब्लिश हो जाने चाहिए थे, लेकिन जनगणना इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि कोरोना काल आ गया, ठीक है। जनगणना के भी आंकड़े शायद एक दो साल में आ जाए, लेकिन अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, national family health survey report की, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो सकल लिंगानुपात जो जो है आपके प्रति हजार में, इसकी इकाई प्रति हजार में है, यानी कि प्रति हजार पुरुषों की तुलना में महिलाओं की जो संख्या है ये सकल लिंगानुपात को दर्शाता है, ठीक। अगर हम ओवरऑल बात करें, सबसे पहले तो आपको ओवरऑल याद रखना है। ओवरऑल कितना है छत्तीसगढ़ सकल लिंगानुपात? 1015। डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाएगा कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे या फिर आपका राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019-21 में छत्तीसगढ़ का सकल लिंगानुपात कितना है, तो वो है आपका 1015, ठीक है। जबकि पिछले रिपोर्ट में कितना था? 1019, यानी कि छत्तीसगढ़ का सकल लिंगानुपात में क्या आया है? कमी आया है। तो देखिए कथन आधारित प्रश्न पूछा जाएगा कि अगर एक एक कथन आधारित प्रश्न पूछेगा कि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार प्रदेश के सकल लिंगानुपात में वृद्धि दर्ज की गई है, ये स्टेटमेंट दे देगा। तो ये जो स्टेटमेंट क्या होगा, ये गलत होगा। क्यों? क्योंकि इसमें कमी दर्ज की गई है। पिछले बार क्या था 1019, अभी क्या है 1015। तो ऐसे करके क्वेश्चन पूछ सकता है। तो सबसे पहले तो आपको वर्तमान का याद रखना है, पिछले से कमी हुआ है वृद्धि हुआ है, इस पर ही फोकस करना, क्योंकि अब पीएससी प्री का भी लेवल बढ़ते जा रहा है। व्यापम में तो डायरेक्ट आंकड़ा पूछेगा, लेकिन पीएससी में कथन आधारित प्रश्न पूछ सकता है। ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो 1016 है, शहरी सॉरी शहरी क्षेत्र की बात करें तो 1016 है, ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो 1014 है। यानी कि आपका शहरी क्षेत्रों का सकल लिंगानुपात ग्रामीण क्षेत्र से ज्यादा है। तो इस प्रकार के थोड़ा सा प्रश्न आते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें जन्म के समय लिंगानुपात, जन्म के समय यानी कि जब बच्चों का जन्म होता है, ठीक है, बच्चों के जन्म के समय लिंगानुपात प्रति हजार में, अगर प्रति हजार में जन्म के समय अगर लिंगानुपात की बात करें तो यह कितना है 960, ठीक है, कितना है 960। अगर पिछले रिपोर्ट से कंपेयर करें तो इसमें भी क्या हुई है, कमी दर्ज की गई है। पिछले रिपोर्ट में उन्नीस नौ सौ सतहत्तर था, अभी कितना है 960, 17 अंक की कमी दर्ज की गई है। अगर हम बात करें तो शहरों में है 933 और गांव में है आपका 967, ठीक है, 967। यानी कि यहां पर ग्रामीण क्षेत्र का जन्म के समय लिंगानुपात शहरी क्षेत्र से ज्यादा है, ठीक। अगर हम बात करें कुल प्रजनन दर, देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें जो है लास्ट ईयर के पीएससी प्री एग्जाम में और साथ ही साथ जो है आपके व्यापम के एग्जाम में भी इससे प्रश्न आया है, ठीक है, इससे प्रश्न आया हुआ है लास्ट ईयर के प्री एग्जाम में कि आपके national family health survey report 2019-21 के अनुसार प्रदेश का कुल प्रजनन दर क्या है। देखिए ये जो प्रजनन दर है ये जन्म प्रति महिला है, यानी कि एक महिला अपने जीवन काल में कितने बच्चों को जन्म दे सकती है, यह कहलाता है आपका प्रजनन दर, ठीक है। एक महिला अपने जीवन काल में औसतन औसतन कितने बच्चों को जन्म दे सकती है, यह कहलाता है आपका प्रजनन दर। अगर हम बात करें तो हाँ, छत्तीसगढ़ का जो प्रजनन दर है वो है आपको 1.8, कितना है 1.8, 1.8 छत्तीसगढ़ का प्रजनन दर है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है याद रखना। पिछले रिपोर्ट में कितना था आपका 2.2, एट प्रेजेंट कितना है 1.8, इसमें भी कमी दर्ज हुई है, ठीक है, इसमें भी कमी दर्ज हुई है, तो इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अगर ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो 1.9 और शहरी क्षेत्र की बात करें तो 1.4, ठीक। इससे क्वेश्चन बना है, इंपॉर्टेंट है। और लास्ट ईयर जो हुआ था उसमें से कुछ आपके करंट अफेयर के कुछ लोगों ने कुछ पब्लिकेशन का पढ़ा था और वो गलती भी हुआ था, क्योंकि उस पब्लिकेशन में ही प्रिंटिंग मिस्टेक था और बाई मिस्टेक उसी से क्वेश्चन आ गया तो उससे गलती भी हो गई, ठीक है। मैं किसी पब्लिकेशन को दोष नहीं दूंगा या किसी पब्लिकेशन का नाम नहीं लूंगा, लेकिन हाँ जो भी चीज पढ़े थोड़ा सा ऑथेंटिक पढ़िएगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका नवजात मृत्यु दर। नवजात मृत्यु दर, नवजात के अंतर्गत जो अभी अभी जो बच्चे जन्म लिए हैं उन्हें नवजात कहा जाता है। जिन बच्चों का जन्म जस्ट अभी हुआ है, यानी कि जन्म के बाद जो अगला 48 72 घंटे का जो समय होता है बच्चों के लिए, वो अवधि जो है वो कहलाते, उस अवधि के बच्चे कहलाते हैं आपके नवजात, ठीक है। जिनका जन्म जस्ट अभी अभी हुआ है उन बच्चों को आपका नवजात कहा जाता है, ठीक। अब देखिए यहां पर बोला जा रहा है आपका नवजात मृत्यु दर। नवजात मृत्यु दर यानी कि जब बच्चों का जन्म होता है तो अगला जो उनका चौबीस चौबीस घंटा, अड़तालीस घंटा, बहत्तर घंटा जो है वो काफी क्रिटिकल रहता है। कुछ बच्चों का जो है मां के गर्भ में ही पूर्ण रूप से विकास नहीं हो पाता, जिसके कारण जो अगला आपका 48 घंटा बहत्तर घंटे का समय उनके लिए काफी क्रिटिकल होता है और इस दौरान बहुत से बच्चों की मृत्यु भी हो जाती है। तो इसमें जो है आपके प्रति हजार जीवित जन्म नवजातों में से मृत नवजातों की जो संख्या है ये आती है आपके नवजात मृत्यु दर के अंतर्गत। तो अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ में जो आपके नवजात मृत्यु दर है वो है 32.4, ठीक है, 32.4, जबकि पिछले बार की रिपोर्ट की तुलना में इसमें कमी हुई है और ये बहुत अच्छी बात है। क्या हुई है? कमी हुई है, ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अब जो है पहले नवजातों की मृत्यु ज्यादा हो रही थी, अभी जो नए रिपोर्ट के अनुसार कम है, ठीक है। ग्रामीण क्षेत्र में अगर हम बात करें 35.6 है, शहरी क्षेत्रों में अगर हम बात करें तो 19.3 है। इसके भी अपने अपने कंडीशन है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र जो में जो है जनरली आपके उचित चिकित्सकीय सुविधा मुहैया नहीं हो पाती, ठीक है। लोग जो है ग्रामीण क्षेत्र के लोग घरों में ही प्रसव कराना प्रीफर करते हैं, अस्पतालों में नहीं जाते। इस कारण से जो है यहां अगर आप देखेंगे तो बहुत बड़ा आपको यहां पे गैप देखने के लिए मिलेगा। ग्रामीण क्षेत्र में नवजात मृत्यु दर ज्यादा है, शहरी क्षेत्र में कम है, ठीक। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका शिशु मृत्यु दर। नवजात मृत्यु दर जो जिन बच्चों का जन्म अभी अभी हुआ, शिशु मृत्यु दर यानी कि जीरो से लेकर के एक साल तक के बच्चे, इनका जो आपका मृत्यु दर है वो कहा जा रहा है प्रति हजार जीवित जन्म शिशुओं में से मृत शिशुओं की संख्या शिशु मृत्यु दर के अंतर्गत काउंट होती है। अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ का जो शिशु मृत्यु दर है वो है 44.3, कितना है? 44.3 है छत्तीसगढ़ का शिशु मृत्यु दर। अगर हम पिछले रिपोर्ट से कंपेयर करें तो पिछले रिपोर्ट से कमी दर्ज की गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। शिशुओं के मृत्यु दर में कमी दर्ज की गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अगर हम बात करें तो यहां देखिए ग्रामीण क्षेत्र में ज्यादा है और शहरी क्षेत्र में कम है, ठीक है, जिसका मैंने रीजन आपको बताया। उसके बाद है पांच साल से नीचे के जो बच्चे हैं उनमें मृत्यु दर, पांच साल से कम उम्र के, पांच साल से नीचे मृत्यु दर, इनका इनमें मृत्यु दर का कारण क्या रहता है? कुपोषण। जो पांच साल से जो नीचे बच्चे रहते हैं, बच्चों को जन्म के बाद उनके विकास के लिए पोषण, पोषक पदार्थों की आवश्यकता होती है, तो कुपोषण के कारण भी यहां पर बच्चों की मृत्यु होती है। तो इसमें अगर हम देखें तो छत्तीसगढ़ में पांच साल से नीचे जो मृत्यु दर है वो है 50.4। अगर पिछले वर्ष के पिछले पिछले रिपोर्ट से अगर हम कंपेयर करें तो इसमें भी कमी दर्ज की गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। ग्रामीण क्षेत्र में लगभग 55 के आसपास है और शहरी क्षेत्र में लगभग 28.9 के आसपास है, ठीक है। तो इसको यार देखिए पढ़ने में ना थोड़ा सा डाटा आपको हेक्टिक लग रहा होगा, लेकिन जब एग्जाम में टू दी पॉइंट चीजों के साथ अगर क्वेश्चन पूछा जाता है ना, और जब क्वेश्चन छूटता है तो बहुत अखरता है, ठीक है। तो ध्यान से पढ़ते हुए चलिए। इसमें से ये आपका सकल लिंगानुपात भी इंपॉर्टेंट है, कुल प्रजनन दर इंपॉर्टेंट है, नवजात मृत्यु, शिशु मृत्यु, ये कुछ इंपॉर्टेंट है, इनको पहले पढ़िएगा, ठीक है। अब देखिए उसके बाद नीचे देखिए, नीचे है आपका संस्थागत प्रसव, ठीक है। देखिए संस्थागत प्रसव, अभी संस्थागत प्रसव क्या है, यानी कि आ, हमारे यहां जो आपका देश, हमारे प्रदेश में जो मृत्यु का जो मुख्य कारण होता है, उसका कारण क्या है कि जो माताएं हैं गर्भधारण के समय माताएं जो है ये अपनी डिलीवरी घरों में किसी दाई के माध्यम से कराना प्रीफर करती है। लेकिन उसके बदले में यहां पर बात हो रही है पारंपरिक, ये ये जो आपके घरों में जो दाई के माध्यम से जो डिलीवरी कराई जाती है ये कहलाता है पारंपरिक प्रसव। अब यहां पर बात हो रहा है संस्थागत प्रसव, संस्थागत यानी किसी संस्था के माध्यम से, किसी संस्था मतलब हॉस्पिटलों की बात हो रही है। तो शासकीय व निजी अस्पतालों में जो प्रसव है, यहां पे बात हो रही है प्रतिशत में। अगर हम बात करें तो हमारे छत्तीसगढ़ में इस रिपोर्ट के अनुसार संस्थागत प्रसव 85.7% है, जो कि बहुत अच्छा है, ठीक है, जो कि बहुत अच्छा है। अगर देखेंगे पिछले रिपोर्ट की तुलना में लगभग आपका 15% का इंक्रीमेंट हुआ है, 15% की वृद्धि हुई है। यानी कि माताएं जो है अब शासकीय अस्पतालों और निजी निजी अस्पतालों में जाकर के डिलीवरी कराना पसंद कर रही है। इसका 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 सबसे ज्यादा लाभ क्या है, इसका सबसे ज्यादा बेनिफिट क्या है, इससे माता और शिशु दोनों के जान जो है बच जाते हैं। कई बार क्या होता है कि जो माताएं हैं बच्चों को जन्म देने के दौरान या तो शिशु की मृत्यु हो जाती है, या तो बच्चों के जन्म देने के दौरान माताओं की मृत्यु हो जाती है, तो माता और शिशु दोनों की मृत्यु हो जाती है। इस कारण से मृत्यु दर के आंकड़े पहले बढ़े थे, अब जो है संस्थागत प्रसव जो है बढ़ रहा है, जिस कारण से ये मृत्यु दर के आंकड़े कम हो रहे हैं। यहां पर भी संस्थागत प्रसव दिया गया है, लेकिन यहां पर केवल शासकीय अस्पतालों की बात की जा रही है। यहां पे शासकीय और निजी दोनों अस्पतालों की बात है, यहां पे शासकीय अस्पतालों की बात है, तो यह है आपका 70%। यह भी पिछले रिपोर्ट की तुलना में बढ़ा है। अगर हम बात करें, देखिए अगर आप ये ये जो है शासकीय और निजी वाले को देखेंगे तो यहां पर भी शहरों में ज्यादा है, क्योंकि शहरों की महिलाएं जनरली अगर देखा जाए शिक्षित होती है, जो हॉस्पिटलों में जाकर डिलीवरी कराना पसंद करती है। गांव में ये थोड़ा सा परसेंटेज कम दिखेगा, लेकिन सरकार के द्वारा बहुत सारे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं जिसके कारण ये भी अच्छा खासा परसेंटेज है, ठीक है। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये भी आपका 72 ग्रामीण क्षेत्र में है और आपका ये शहरों में ये कम है, क्योंकि शहरों की महिलाएं जनरली प्राइवेट हॉस्पिटल प्रीफर करती है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कुपोषण दर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये जो कुपोषण दर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कुपोषण दर और एनीमिया। छत्तीसगढ़ शासन के द्वारा आपके मुख्यमंत्री कुपोषण आपका कुपोषण मुक्त अभियान भी चलाया जा रहा है, तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आंकड़ा बन सकता है, ये आंकड़ा मेंस आंसर राइटिंग में भी काम आएगा और पीएससी और व्यापम में भी ये क्वेश्चन आएगा। कुपोषण दर क्या है, जीरो से पांच वर्ष आयु वर्ग के बच्चों में जो पोषण की कमी के कारण जो विकृति आती है वो कहलाता है आपका कुपोषण। कुपोषण दर परसेंटेज में छत्तीसगढ़ का कुपोषण दर है 31.3%, व्यापम में पूछा गया प्रश्न है। National family health survey report 2019-21 के अनुसार छत्तीसगढ़ में कुपोषण दर कितना है? 31.3%। ठीक है, अगर आप देखेंगे तो कुपोषण की स्थिति ग्रामीण क्षेत्र में ज्यादा है, शहरी क्षेत्र में कम है और पिछले रिपोर्ट की तुलना में कमी दर्ज की गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। एनीमिया, एनीमिया इसे आप समझ सकते हैं खून की कमी। 15 से लेकर के उनचास वर्ष आयु वर्ग की महिलाओं में एनीमिया रोग है। ठीक है, अगर हम बात करें छत्तीसगढ़ में एनीमिया जो है यह है 60.8%, पिछले रिपोर्ट की तुलना में यह काफी ज्यादा है, यानी कि बढ़ा है। ठीक है, बढ़ा है। महिला जो आपकी ग्रामीण महिला है उनमें ये एनीमिया ज्यादा है, शहरी महिलाओं में कम है। ठीक है, तो एनीमिया का परसेंटेज कितना है ओवरऑल, ये है आपका 60.8%। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है पुरुष साक्षरता महिला साक्षरता। ठीक है, पुरुष साक्षरता प्रतिशत है आपका 72.5%, महिला साक्षरता है 82.7%। अगर आप देखेंगे तो पुरुषों के कंपैरिजन में यहां पे महिला साक्षरता दर ज्यादा है। ठीक है, national family health survey report 2019-21 के अनुसार पुरुषों से ज्यादा महिला साक्षरता दर है हमारे प्रदेश में, जो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा कीजिएगा। ठीक, चलिए यहां पे ग्रामीण शहरी भी इसको कंपेयर करके पढ़ लीजिएगा, ग्रामीण में कितना है और शहरी शहरी में कितना है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए, ये इंपॉर्टेंट है, ये जो जितने भी टेबल में हमने देखा है ये टेबल का हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। वैसे तो इसमें कम से कम 20-21 कुछ आपके आंकड़े दिए गए थे, कुछ उन उन 20-21 में से, उन 20-21 सूचकांक में से केवल टॉप के जो आपके 12 है जिससे प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं, केवल उन्हीं को हम डिस्कस किए हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका छत्तीसगढ़ स्वास्थ्य सूचकांक। वो तो आपका national family health survey report है, और ये जो आपका रिपोर्ट है ये एसआरएस यानी कि सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम, इसके द्वारा ये रिपोर्ट जारी किया जाता है। ठीक है, सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के द्वारा ये रिपोर्ट जारी किया जाता है। इसमें एक है आपका अशोधित जन्म दर, शिशु मृत्यु दर और अधो अशोधित मृत्यु दर। अब थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड है, एक बार आपको डेफिनेशन बताता हूं, थोड़ा समझ में आ जाए आ जाएगा आपको, देख लीजिए। अशोधित जन्म दर का मतलब क्या होता है? प्रति हजार स्त्रियों द्वारा जीवित जन्म बच्चे जो है इस अशोधित जन्म दर के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, प्रति हजार स्त्रियों द्वारा जीवित बच्चों की जो संख्या है वो आपके अशोधित जन्म दर के अंतर्गत आता है। शिशु मृत्यु दर क्या है? शिशु मृत्यु दर जो है आपके प्रति हजार प्रति हजार जीवित जन्म शिशुओं में से मृत शिशुओं की संख्या ये शिशु मृत्यु दर के अंतर्गत आती है। अब एक है आपका अशोधित मृत्यु दर। अशोधित मृत्यु दर क्या है? किसी क्षेत्र विशेष में एक वर्ष के दौरान प्रति हजार जनसंख्या के पीछे मृतकों की संख्या, यहां बच्चों की बात नहीं हो रही है, ओवरऑल हर एक एज ग्रुप की बात हो रही है। किसी क्षेत्र विशेष में एक वर्ष में प्रति हजार जनसंख्या के पीछे मृतकों की संख्या अशोधित मृत्यु दर है। ठीक है, ये कुछ टेक्निकल डेफिनेशन है, उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, एक दो बार करके सुनेंगे वो भी याद हो जाएगा। अगर हम बात करें तो हमारे प्रदेश में इस सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम 2019 के रिपोर्ट के आधार पर अशोधित जन्म दर है 22.2, शिशु मृत्यु दर है 40 और आपका अशोधित मृत्यु दर है 7.3। ठीक है, इस आंकड़े को याद कर लीजिएगा। ग्रामीण और शहरी को याद कर सकते हैं तो बेटर है, लेकिन आंकड़े मेरे को लग रहा है कि आप लोगों को याद करने में ज्यादा हो जाएगा, लेकिन कम से कम ये टोटल कितना है उसको एक बार थोड़ा सा देख लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए छत्तीसगढ़ में कुछ आपकी स्वास्थ्य योजनाएं, छत्तीसगढ़ में स्वास्थ्य योजनाएं जो कि काफी इंपॉर्टेंट, चिकित्सा एवं लोक स्वास्थ्य योजना, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट योजनाओं को हम पढ़ेंगे। सबसे पहले नंबर पर है डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना। देखिए इससे ना पीएससी का एक क्वेश्चन बना था जिसमें पूछा गया था कि डॉक्टर खूबचंद बघेल के नाम से हमारे प्रदेश में जो चलाई जा रही जो योजना है वो क्या है। उसमें दिया गया था बीमा योजना, और शुरू में जो है पीएससी ने इसका आंसर यही लिया था। लेकिन ध्यान दीजिएगा ये बीमा योजना नहीं है। बीमा में क्या होता है कि जो है अगर कोई व्यक्ति बीमार बीमार पड़ता है, जैसे कि हेल्थ इंश्योरेंस की बात हो रही है, बीमार पड़ता है तो उसके एवज में उसे पैसा मिलता है। लेकिन यहां क्या है, यहां पर राशन कार्ड के आधार पर गवर्नमेंट सहायता प्रदान करती है अपने तरफ से, तो ये कोई बीमा योजना नहीं है। ठीक है, तो इससे क्वेश्चन आए भी है और विवादों में भी गए हैं। सबसे पहली चीज तो ये कि डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना ये कब लागू हुआ? 1 जनवरी 2020, इंपॉर्टेंट है, दो साल पहले लागू हुआ है। 1 जनवरी 2020 को ये योजना लागू हुआ। इस योजना के अंतर्गत पात्र कौन होंगे? ध्यान दीजिएगा, राशन कार्ड धारी परिवार, यानी कि ऐसे परिवार जिनका राशन कार्ड है। राशन कार्ड हमारे प्रदेश में कौन कौन सा है? आपका अंत्योदय राशन कार्ड है, प्राथमिकता परिवार राशन कार्ड है, निराश्रित राशन कार्ड है, निशक्त जन राशन कार्ड है, अन्नपूर्णा राशन, ये सभी के सभी राशन कार्ड है। ठीक है, तो राशन कार्ड जिनके पास आधार कार्ड भी हो, राशन कार्ड धारी परिवार जिनके पास अपना आप, अपना जो है आधार कार्ड भी हो, और साथ ही साथ आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से वंचित श्रेणी के लगभग छप्पन लाख से अधिक परिवारों को मिलेगा। यानी क्या है कि जो केंद्र सरकार की जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य, प्रधानमंत्री ये जो आपके आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना है, उसमें प्रदेश के बहुत से परिवार वंचित है, उन्हें जो है इस योजना का लाभ मिलेगा। देखिए कोई नवीन योजना नहीं है, ये हमारे प्रदेश में पहले से चल रही बहुत सारी स्वास्थ्य योजनाओं को मिला करके एक नाम दे दिया गया है जिसका नाम है डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना। इसके अंतर्गत जो है पचास हजार से लेकर के पांच लाख तक का स्वास्थ्य सहायता दिया जाएगा, लेकिन ध्यान दीजिएगा नगद रहित, नगद रहित उपचार है मतलब इसमें पैसा नहीं दिया जाएगा, इसमें जो इलाज में जो खर्च होगा तो गवर्नमेंट उस इलाज के खर्च को उठाएगी, यानी कि हॉस्पिटलों को पैसा देगी। ठीक, अगर हम इसे प्रावधान की बात करें तो जो प्राथमिकता और अंत्योदय राशन कार्ड है, ठीक है, प्राथमिकता और अंत्योदय जो राशन कार्ड है, तो प्राथमिकता और अंत्योदय राशन कार्डधारी परिवार जिन्हें जो है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से वंचित है, उन्हें पांच लाख तक का स्वास्थ्य सहायता या इलाज करवाया जाएगा। स्वास्थ्य सहायता का मतलब वही बात है, इलाज कराया जाएगा। और अन्य राशन कार्डधारी परिवार है, यानी कि जो आपका एकल निराश्रित निशक्त जन, इन्हें जो है पचास हजार तक का स्वास्थ्य सहायता या इलाज मुहैया कराया जाएगा इस डॉक्टर खूबचंद बघेल योजना के अंतर्गत। ठीक है, देखिए अगर हम बात करें नेटवर्क की, यानी कि अभी हम आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 पढ़ रहे हैं, यानी कि पिछले वित्तीय वर्ष के वर्ष के आंकड़े की अगर हम बात करें तो इस योजना के अंतर्गत चौदह अस्पताल पंजीकृत थे, जिसमें से आपका 979 शासकीय और चार सौ सत्तासी ये जो है आपके निजी सेक्टर के हॉस्पिटल थे, ठीक है, प्राइवेट हॉस्पिटल थे। तो ये आंकड़ा आपकी आपका मेंस आंसर राइटिंग में काम आएगा। आपके लिए ऊपर का जो प्री और व्यापम के अगर एग्जाम है तो उनका ये प्रावधान, सहायता और पात्रता और लागू, ये इतना ही टॉपिक इसमें इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर नीचे का पढ़ सकते हैं तो ये आपके मेंस में काम आएगा। ठीक, अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट अगर हम देखेंगे कि इसके अंतर्गत कौन कौन सी योजनाओं को शामिल किया गया है, ये है योजनाओं की सूची। सबसे पहले नंबर पर आपका मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना, मुख्यमंत्री बाल हृदय योजना, मुख्यमंत्री बाल श्रवण योजना, राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम, संजीवनी सहायता कोष, इतने को जो है इस योजना के अंतर्गत शामिल किया गया है। यानी कि पांच योजनाओं को मिला करके एक योजना बनाया गया है, डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना। अब देखिए ये योजनाएं कोई नई योजनाएं नहीं है, बहुत पहले से चल रही है। जैसे कि मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना ये चल रहा है आपका वर्ष 2012 से, मुख्यमंत्री बाल हृदय योजना ये चल रहा है 2008 से, मुख्यमंत्री बाल श्रवण योजना ये चल रहा है आपके 2010 से, राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम ये चल रहा है 2014 से, और आपका संजीवनी सहायता कोष ये 2001 से अधिनियमित है। ठीक, अगर हम बात करें मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना, तो पहले के समय में चलता था हमारे प्रदेश में स्मार्ट कार्ड, ठीक है, जब बीजेपी की सरकार थी तब चलता था आपका स्मार्ट कार्ड। हर एक परिवार का एक स्मार्ट कार्ड बनाया जाता था जिसमें पूरे परिवारों के नाम एक स्मार्ट कार्ड में पूरे परिवार के नाम जोड़े जाते थे और इसमें पचास हजार रुपए तक का इलाज जो है ये मुफ्त होता था। पहले था आपका स्मार्ट कार्ड, तो उसी का नाम था आपके मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना, जिसमें गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को पांच हजार रुपए तक का मुफ्त इलाज कराया जाता था। हर एक परिवार का अपना एक स्मार्ट कार्ड बना होता था। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री बाल हृदय योजना, नाम से स्पष्ट है बच्चों का हृदय, ठीक, पंद्रह साल तक की उम्र के बच्चों का जो है इसमें इलाज कराया जाता था। अगर बच्चों के दिल में अगर किसी प्रकार का प्रॉब्लम है तो सामान्य सर्ज, सर्जरी की कंडीशन में एक लाख तीस हजार तक का खर्चा राज्य सरकार उठाती थी। जटिल सर्जरी की स्थिति में डेढ़ लाख तक का खर्चा राज्य सरकार उठाती थी। और अगर हृदय के वॉल्व, यानी कि जो दिल का जो वॉल्व होता है, धमनी सीरा की बात हो रही है, अगर उसका रिप्लेसमेंट है तो वन पॉइंट एट जीरो का खर्चा राज्य सरकार उठाएगी। ठीक, मुख्यमंत्री बाल श्रवण योजना, नाम से स्पष्ट, श्रवण यानी कि कान से संबंधित। अगर कोई बच्चा जो है जन्मजात बहरापन है, ठीक है, कोई बच्चा जो है जन्मजात बहरापन है तो उसके कान में आपका कॉक्लियर यानी कि कंपाइलर इंप्लांट की सर्जरी है ये, ठीक है, उसका भी खर्चा राज्य सरकार वहन करती है। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम, इसमें 18 वर्ष आयु तक के बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण किया जाता है। स्वास्थ्य परीक्षण स्कूलों एवं आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से प्राथमिक स्वास्थ्य परीक्षण कराया जाता है। उसके बाद एक है आपका संजीवनी सहायता कोष, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें 30 प्रकार की बीमारियों का इलाज होता है, जिसमें डेढ़ लाख तक का जो सहायता है ये प्रदेश सरकार के द्वारा वहन किया जाता है, ठीक, इंपॉर्टेंट है, इनको याद रख लेना। इसमें जो आपको मैंने शुरू में जो बताया कब लागू हुआ, कौन पात्र होगा, किन राशन कार्ड पर कितने तक का इलाज होगा, वो सारे को आप पहले याद कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री विशेष सहायता योजना। डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना के साथ ही आपका मुख्यमंत्री विशेष सहायता योजना भी लागू किया गया हमारे प्रदेश में। ये क्या है? ये चिन्हित दुर्बल दुर्लभ बीमारियों के इलाज होने में व्यय से बचने के लिए है। जैसे कि मान लीजिए अभी जो हमने देखा डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना, ये नॉर्मल बीमारियों के लिए है, लेकिन कुछ ऐसी बीमारियां जिसमें बहुत खर्चे होते हैं, जैसे कि कैंसर की अगर हम बात करें, बहुत सी ऐसी लाइलाज बीमारियां हैं, तो चिन्हित दुर्लभ बीमारियों के इलाज पे होने वाले व्यय से बचने के लिए है आपका मुख्यमंत्री विशेष सहायता योजना। ये संजीवनी सहायता कोष योजना का ही एक विस्तार है जो अभी हमने देखा। इसके अंतर्गत पात्र कौन होंगे? प्राथमिकता और अंत्योदय, केवल दो राशन कार्डधारी परिवार, एक प्राथमिकता परिवार और दूसरा अंत्योदय राशन कार्डधारी परिवार ही इस इसके अंतर्गत पात्र होंगे। बाकी एकल निराश्रित, अन्नपूर्णा, आपका निशक्त जन, ये इसके लिए पात्र नहीं है। सुविधा क्या है? राज्य के पात्र परिवारों को अधिकतम 20 लाख रुपए, देख रहे मैक्सिमम राशि 20 लाख रुपए तक का इलाज की सुविधा दी जाएगी। उपचार योग्य बीमारी, लेकिन देखिए कुछ ऐसी बीमारी जो कि उपचार योग्य है, ये भी कंडीशन है। जीवन प्रत्याशा की अवधि औसतन दो वर्ष, यानी कि अगर इलाज में पैसा लगाया जा रहा है तो उस व्यक्ति को अगर इलाज इलाज होता है तो कम से कम वो दो साल तक जीवित रहे, ठीक है। एक बीमारी के उपचार हेतु एक ही बार स्वीकृत है ये योजना की राशि, तो इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा, ठीक। इसमें कितनी इसमें कितनी अधिकतम राशि दी जा रही है? 20 लाख रुपए तक की अधिकतम सहायता राशि प्रदान की जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना। नाम से ही स्पष्ट है, शहरी यानी कि ये जो आपकी योजना है ये शहरी क्षेत्र के लिए है, स्लम यानी कि जो झुग्गी बस्ती है वहां की बात हो रही है। मुख्यमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना, पहली बात तो ये कि ये कब लागू हुआ, इसकी शुरुआत कब हुई? 2 अक्टूबर 2019 को मुख्यमंत्री सॉरी महात्मा गांधी जी के जन्म जयंती के अवसर पर यह योजना शुरू की गई थी। डेट इंपॉर्टेंट है, 2 अक्टूबर 2019, तीन साल पहले ये योजना शुरू हुई थी। ये योजना नाम से इस पर शहरी क्षेत्र, शहरी क्षेत्र यानी कि चौदह नगर निगमों में, ठीक है, चौदह नगर निगमों में, चौदह नगर निगम 169 नगरीय निकाय में, चौदह नगर निगमों में यह शुरू हुआ था। अभी इसका विस्तार जो है टोटल आपके 169 नगरीय निकायों में इसका विस्तार हो चुका है, ठीक है, ये लेटेस्ट डाटा है। इस योजना में आम नागरिकों को mobile medical unit, mobile medical unit यानी कि एक बस बनाया गया है, चलता फिरता एक आपका अस्पताल।
एक बस के अंतर्गत पूरा का पूरा, देखिए ये आपका मोबाइल मेडिकल यूनिट यानी कि चलित इकाइयों तथा पोर्टेबल मशीन, यानी कि जो आपके पैथोलॉजी जो लैब होते हैं, जो उसमें एक आपके पोर्टेबल मशीन होते हैं, वो सारे चीजों को लेकर के एक डॉक्टर एक नर्स को लेकर के एक बस चलता है। आप देखे भी होंगे, आपके भी एरिया में आया होगा। मेडिकल कैंप के माध्यम से मुफ्त परामर्श, उपचार, दवाइयां दवाइयां जो है इसमें और टेस्ट की सुविधा प्रदान की जाती है। ठीक, चौदह नगर निगमों में लगभग, अब ये तो आपका डाटा है जो चेंज होते रहता है, अगर हम इकोनॉमिक सर्वे के हिसाब से बात करें तो चौदह नगर निगम में लगभग आपके 900 स्लम क्षेत्रों में निवासरत नागरिकों का अब तक 2326 शिविर आयोजित कर एक लाख पच्चीस हजार चार सौ तिहत्तर मरीजों का इलाज हो चुका है। यह भी आंकड़ा बढ़ चुका होगा अब तक, क्योंकि ये पिछले साल का इकोनॉमिक सर्वे यानी कि फरवरी को जो पब्लिश हुआ इकोनॉमिक सर्वे उसके आंकड़े हैं। इसी आपके मुख्यमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना के अंतर्गत आपका मुख्यमंत्री दाई दीदी क्लिनिक भी लाया गया। नाम से ही स्पष्ट है दाई दीदी क्लिनिक। ये जो मुख्यमंत्री दाई दीदी क्लिनिक है ये आपका 19 नवंबर 2020 को ये मुख्यमंत्री दाई दीदी क्लिनिक इसी मुख्यमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना के अंतर्गत प्रारंभ किया गया था। 19 नवंबर जो कि इंदिरा गांधी जी का जन्म दिवस है, उस दिन ये चालू किया गया था। दाई दीदी नाम से स्पष्ट है केवल महिलाओं के लिए। इसमें इलाज करने वाले डॉक्टर, नर्स और स्टाफ भी महिलाएं होंगी और महिलाएं जाकर के यहाँ पर जो महिलाओं संबंधी बीमारी है उससे रिलेटेड आपके परामर्श ले सकते हैं, टेस्ट करवा सकते हैं, दवाइयां ले सकते हैं। ठीक है, तो ये है आपका मुख्यमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना। ठीक, नेक्स्ट देखिए महिला एवं बाल विकास विभाग योजना। अब कुछ योजनाएं हैं जो जो कि इंपॉर्टेंट है, कुछ मुख्य बिंदुओं को ही यहां पे मैं बता रहा हूं। सबसे बड़े नंबर पर है मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक। देखिए नाम से स्पष्ट है यहां पर हाट बाजार। हाट बाजार यानी कि इसमें भी जो है आपका एक मोबाइल मेडिकल यूनिट होता है जो कि गांव और आपके आदिवासी बहुल क्षेत्र में क्या होता है कि गांव में ना सप्ताह में एक बार बाजार लगता है। तो जिस दिन जिस गांव में बाजार लगेगा उस बाजार में ले जाकर के मोबाइल मेडिकल यूनिट यानी कि बस को ले जाकर खड़ा कर दिया जाएगा। तो लोग जो है बाजार के लिए एकत्र होंगे और उसके साथ साथ इस मोबाइल मेडिकल यूनिट में जाकर के वो चिकित्सकीय परामर्श ले सकते हैं। तो आपका मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक ये वही है, आपके मुख्यमंत्री शहरी स्लम सहायता योजना का ही एक रूप है। शहरी स्लम सहायता योजना शहरों के लिए है। मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक जो है ये आपका ये दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्र और आदिवासी अंचल के लिए है। इसकी शुरुआत आपके 2 अक्टूबर 2019 को हुई। इसमें जो है साप्ताहिक हाट बाजार में जाकर के मोबाइल मेडिकल टीम वहां पर इलाज करती है। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री सुपोषण योजना। मुख्यमंत्री सुपोषण योजना ये 2 अक्टूबर 2019 को ये मुख्यमंत्री सुपोषण योजना लागू किया गया था। इसका लक्ष्य था तीन वर्ष, जिसमें आपका कुपोषण के दर को कम करना इसका लक्ष्य था।
इसमें जीरो से पांच वर्ष तक के बच्चों में कुपोषण और पंद्रह से उनचास वर्ग की महिलाओं में एनीमिया के दर को कम करना इस मुख्यमंत्री सुपोषण योजना का मुख्य लक्ष्य था। अगर हम बात करें कि एट प्रेजेंट, एट प्रेजेंट देखिए अभी ये क्या कुपोषण और आपके एनीमिया की बात हो रही है, तो जो नया आपका हेल्थ रिपोर्ट आया है, नेशनल फैमिली हेल्थ रिपोर्ट, उसके हिसाब से अगर हम देखें तो हमारे प्रदेश में देखिए हमारे प्रदेश में कुपोषण दर कितना है 31.3 परसेंट और महिलाओं में एनीमिया का स्तर कितना है 60.8 परसेंट, यानी कि 31 परसेंट और 60 परसेंट के आसपास कुपोषण और एनीमिया का स्तर है हमारे प्रदेश में। ठीक है, तो ये कुपोषण का परसेंट और एनीमिया के परसेंट दोनों को याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक, नेक्स्ट है आपका नवा बिहान योजना। नवा बिहान योजना प्रश्न पूछा जाएगा, नवा बिहान योजना किससे संबंधित है? ये घरेलू हिंसा के संरक्षण से संबंधित है नवा बिहान योजना। हमारे प्रदेश में आपके नवा बिहान योजना जो है ये घरेलू हिंसा से संबंधित है, महिलाओं पर हो रही जो घरेलू हिंसा है उसके रोकथाम से संबंधित है नवा बिहान योजना। देखिए भारत सरकार के द्वारा घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 लाया गया, उसी के अंतर्गत हमारे प्रदेश में नवा बिहान योजना संचालित है। इसमें क्या होता है, इसमें इस योजना में जो है घरेलू हिंसा से पीड़ित महिलाओं को आवश्यकता अनुसार परिवहन, चिकित्सा, आश्रय, पुनर्वास, परामर्श की सुविधा दी जाती है। यानी कि कोई महिला जो कि घरेलू हिंसा से पीड़ित है वो जो है इस नवा बिहान में जाकर के परामर्श ले सकती है, चिकित्सा ले सकती है, आश्रय ले सकती है, कहीं अपने आप को पुनर्वास करवा सकती है, परामर्श ले सकती है। इतनी सुविधा इसमें दी जाती है। और इसी के अंतर्गत, इसी नवा बिहान के अंतर्गत संचालित है सखी वन स्टॉप सेंटर, जिसमें एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है 181। इस हेल्पलाइन में कॉल करके महिलाएं जो है अपनी समस्याओं को बता सकती है। वैसे ही जो आपका सखी वन स्टॉप सेंटर है ये घरेलू हिंसा से पीड़ित महिला नहीं, ऐसी महिलाएं जो घर में या घर के बाहर किसी प्रकार से अगर वो महिला जो है संकटग्रस्त स्थिति में है तो घर के भीतर या घर के बाहर संकटग्रस्त महिलाओं को चिकित्सकीय विधिक, विधिक यानी कि जो है कानून से संबंधित परामर्श देना, इसके अलावा मनोवैज्ञानिक सलाह, मानसिक चिकित्सा परामर्श जो है ये इसमें दिया जाता है, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट है स्वाधार गृह योजना। हमारे प्रदेश के कुल तीन जिले में आपका बिलासपुर, सरगुजा और कांकेर, तीन जिले में जो है आपका स्वाधार गृह योजना संचालित है। इसमें संकटग्रस्त महिलाएं यानी कि जो महिलाएं जो परिस्थिति आपके संकट की स्थिति में है, विधवा महिला जिसके पति की मृत्यु हो चुकी है, निराश्रित महिला जिसका कोई भी आपका आश्रय नहीं है, तिरस्कृत महिला जिसे समाज से बाहर कर दिया गया है, परित्यक्त महिला ऐसी महिला जिसके पति ने उन्हें छोड़ दिया है, इन्हें आश्रय और सहारा प्रदान किया जाता है इस स्वाधार गृह योजना के माध्यम से। ठीक है, नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना, ये काफी इंपॉर्टेंट है। हमारे प्रदेश में मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना 2005-6 से लागू है। ठीक है, इसमें क्या किया जाता है कि गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाली परिवारों के दो कन्याओं के विवाह का खर्चा राज्य सरकार उठाती है। इसमें सहायता राशि के रूप में पच्चीस हजार रुपए प्रति कन्या दिया जाता है। ठीक है, पच्चीस हजार रुपए। प्रश्न पूछा जाएगा, मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के अंतर्गत राज्य शासन के द्वारा कितनी सहायता राशि प्रदान की जाती है, तो पच्चीस हजार रुपए। और गरीब परिवारों की अधिकतम दो कन्याओं के विवाह का जो जिम्मा है वो राज्य सरकार लेती है, यानी कि पच्चीस हजार रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाती है राज्य शासन के द्वारा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका नोनी सुरक्षा योजना। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है आपका नोनी सुरक्षा योजना। नोनी सुरक्षा योजना जो कि लागू हुआ एक अप्रैल 2014 को, ये लागू किया गया था लिंगानुपात सुधार के लिए, यानी कि जो है आ, हमारे प्रदेश में जो महिलाओं की स्थिति है वो उतनी अच्छी नहीं, यानी कि जो रूढ़िवादी समाज है उसमें बेटियों को बोझ समझा जाता है, यानी कि बेटियों के जन्म पर उनका ये सोचा जाता है कि उनको पढ़ाई लिखाई का खर्चा कौन संभालेगा, रहन सहन का, और बेटियों को पराया धन समझा जाता है। तो इसके लिए लाया गया था आपके नोनी सुरक्षा योजना, जो कि राज्य शासन की योजना है। ठीक है, ये एक अप्रैल 2014 से हमारे प्रदेश में लागू किया गया। 21 वर्ष तक अगर किसी कन्या का विवाह न हो तथा उसने कक्षा बारहवीं तक की शिक्षा पूर्ण कर ली है तो उसे सहायता राशि के रूप में एक लाख रुपए प्रदान किया जाएगा। पहले ये जो आयु थी ये थी आपकी 18 वर्ष, और इसे इस साल बढ़ा करके 21 साल किया गया है, इसे अपडेट कीजिएगा। ठीक है, अभी इसी साल जो है आपका इसे अपडेट किया गया है, इसके वर्ष को बढ़ाया गया है। पहले 18 वर्ष था, 18 वर्ष से बढ़ा करके 21 साल कर दिया गया है। जिन्होंने इकोनॉमिक सर्वे का बुक भी लिया है वो भी अपडेट कीजिएगा, अभी दो तीन महीने पहले का न्यूज है जिसमें 18 वर्ष से यह आयु बढ़ा करके 21 वर्ष कर दिया गया है। चूंकि आयु बढ़ा है, करंट का टॉपिक है, क्वेश्चन बन सकता है। 21 वर्ष तक विवाह न होने पर तथा कक्षा बारहवीं की तक की शिक्षा पूर्ण होने पर सहायता राशि के रूप में एक लाख रुपए प्रदान किया जाता है इस नोनी सुरक्षा योजना के अंतर्गत। मेहरार चौमान योजना, मेहरार चौमान, जो मेहरार चौमान शब्द है ये हल्बी भाषा का शब्द है, हल्बी भाषा का शब्द है। मेहरार चौमान का शाब्दिक अर्थ होता है महिलाओं का सम्मान। अब ये है क्या, देखिए ये योजना संचालित है आपके दंतेवाड़ा जिले में। यहां पर किशोरियों एवं ग्रामीण महिलाओं को निःशुल्क सैनिटरी पैड वितरित किया जाता है। महिलाओं में जो आपकी मासिक धर्म की मासिक धर्म है, जो पीरियड को लेकर के ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं, आदिवासी बहुल क्षेत्र की महिलाओं में बहुत ही भ्रांतियां व्याप्त है, तो उन भ्रांतियों को हटा करके उन्हें निःशुल्क सैनिटरी पैड, पैड जो है वितरित किया जाता है इस मेहराचो मान योजना के अंतर्गत। ये योजना संचालित है आपके दंतेवाड़ा जिले में। नेक्स्ट है आपके बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, केंद्र सरकार की योजना है। ये योजना 22 जनवरी 2015, ईयर इंपॉर्टेंट है, ईयर से प्रश्न पूछा ही जाता है। ठीक है, 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत हुई। ठीक है, इसमें जो है पूरे देश भर में से 100 चिन्हित जिलों में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना लागू किया गया। ठीक है, सबसे शुरू हमें हमारे प्रदेश में से रायगढ़ जिले का चयन हुआ था। बाद में दिसंबर 2019 में इस योजना का विस्तार हुआ, पूरे देश भर में से 161 अन्य जिलों का चयन हुआ और फिर हमारे बीजापुर जिले को भी इसमें शामिल किया गया। प्रश्न पूछा जाएगा, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत हमारे प्रदेश के कुल कितने जिले शामिल है? दो जिले, एक रायगढ़ और दूसरा बीजापुर। इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका चिरायु योजना। अब ये चिरायु योजना क्या है? चिरायु योजना ये राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत अगस्त 2014 को प्रारंभ की गई योजना है आपका चिरायु योजना। चिरायु योजना के अंतर्गत देखिए आंगनबाड़ी केंद्रों और स्कूलों में 44 प्रकार की, पहले ये 33 प्रकार था, इसे भी अपडेट कीजिएगा, 33 से बढ़ाकर के 44 कर दिया गया है। 44 प्रकार की बीमारियों का निःशुल्क स्वास्थ्य परीक्षण एवं इलाज किया जाता है। देखिए ये जो है आपके बाल स्वास्थ्य से संबंधित है। बाल स्वास्थ्य कहां पर, बच्चे कहां पर होंगे, आंगनबाड़ी में या तो स्कूल में। तो आंगनबाड़ी केंद्रों और स्कूलों में 44 प्रकार की बीमारियों का निःशुल्क स्वास्थ्य परीक्षण और उनका इलाज कराया जाता है, ठीक है। इसमें शून्य से लेकर के अठारह वर्ष तक की आयु के बच्चों में फोर डी, फोर डी का मतलब डिफेक्ट एट बर्थ, यानी कि जन्म से ही जो है अगर बच्चों में कोई डिफेक्ट है, डिजीज यानी कि बीमारी, डिफिशियंसी यानी कि किसी प्रकार की विकृति, डेवलपमेंट डिले इंक्लूडिंग डिसेबिलिटी यानी कि जो है बच्चों का विकास नहीं हो पा रहा है, ठीक है, बच्चों का पूर्ण रूप से विकास नहीं हो पा रहा है, कि जांच कर उसका शीघ्र उपचार कराना इस चिरायु योजना का मुख्य उद्देश्य है। यह करंट का टॉपिक है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अभी जो है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी की जो कैबिनेट बैठक हुई थी उसमें ये, ये डाटा आया था। प्रदेश भर में टोटल 328 चिरायु दल कार्यरत है, ठीक है। पूरे प्रदेश भर में 328 चिरायु दल कार्यरत है। प्रत्येक विकास खंड में दो दल का गठन किया गया है, ठीक है। वित्तीय वर्ष 2021-22 की स्थिति में प्रदेश में 7,440 बच्चों का निःशुल्क इलाज किया गया है इस योजना के अंतर्गत। इसे याद रखिएगा, स्पेशली 328 चिरायु दल को, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मुख्यमंत्री मातृ वंदना योजना, ठीक है। मुख्यमंत्री मातृ वंदना योजना केंद्र सरकार की योजना है। ये योजना लागू हुई 1 जनवरी 2017 को। 1 जनवरी 2017 को। योजना क्या है? गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को पहले जीवित जन्म पर, यह इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पहले जन्म, पहले जीवित जन्म यानी कि पहले जीवित बच्चे के जन्म पर आर्थिक सहायता प्रदान किया जाता है, ठीक है, आर्थिक सहायता प्रदान किया जाता है माताओं को गर्भावस्था के समय कार्य न कर पाने के कारण आर्थिक नुकसान की भरपाई, पर्याप्त विश्राम, अच्छे पोषण हेतु भारत शासन के द्वारा लागू की गई यह योजना है। और ये योजना जो है ये केवल प्रथम जीवित जन्म के लिए है, इसमें कोई क्राइटेरिया नहीं है, इसमें हर प्रकार की माताएं जो है इस योजना का लाभ ले सकती है। इसे पांच हजार रुपए की सहायता राशि दी जाती है, जिसमें पहली किस्त हजार रुपए गर्भ के 150 दिन बाद, दूसरी किस्त दो हजार रुपए 180 दिन बाद, और तीसरी किस्त जो है ये प्रसव के बाद, जब बच्चे का जन्म हो जाता है और बच्चे को जब पहला टीका लगता है तब जो है इसकी तीसरी किस्त दी जाती है। इसमें जो है 2020-21 तक की स्थिति में हमारे प्रदेश की एक लाख पंद्रह हजार अस्सी महिलाएं जो है यानी कि माताएं इस योजना से लाभान्वित हुई है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका संस्कार अभियान।
नेक्स्ट है संस्कार अभियान। ये पिछले साल पीएससी का क्वेश्चन बना था, ठीक है, पिछले साल पीएससी का क्वेश्चन बना था कि संस्कार अभियान किस विभाग के अंतर्गत संचालित है, तो महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत संचालित है आपका संस्कार अभियान। देखिए क्वेश्चन का स्तर किस प्रकार से बढ़ रहा है। अब उसका उद्देश्य नहीं पूछेगा, उसका आंकड़ा नहीं पूछेगा, प्रश्न पूछा जा रहा है कि किस विभाग के अंतर्गत संचालित है। महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत संचालित है संस्कार अभियान। इसमें छह वर्ष से कम आयु के बच्चों को गुणवत्तापूर्व प्रारंभिक बाल्यावस्था देखरेख एवं शिक्षा प्रदान करना। इसे प्रारंभिक बाल्यावस्था की सभी आपके अवस्थाओं, उप अवस्थाओं तथा <coughs> गर्भावस्था व जन्म से तीन वर्ष, तीन से छह वर्ष आयु समूह आयु समूह शामिल किए गए हैं, ठीक है। आ, बाकी इसमें नीचे डिटेलिंग देख लीजिएगा। मेरे हिसाब से तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ एक बार का प्रश्न बना है तो बस याद रखिएगा कि महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा संचालित है। तो ये है आपका अध्याय पंद्रह स्वास्थ्य, काफी इंपॉर्टेंट है। जो national family health survey report है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसका जो टेबल बना करके हमने पढ़ा उसके इर्द गिर्द क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसको अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार डाउट हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।